2023 में शनि के साथ बनेगी सूर्य की युति। कुछ राशियों पर होगी धन की बरसात और कुछ राशियों को रहना होगा सावधान। सूर्य के पुत्र हैं शनिदेव, लेकिन शनि और सूर्य में रहता है हमेशा 36 का आंकड़ा। सूर्य है ग्रहों के राजा, जबकि शनि को कहा जाता है न्यायाधीश।
सभी दर्शकों को मेरा गुरमीत बेदी का नमस्कार। हमारे नव ग्रहों में शनि और सूर्य का बहुत ही महत्व है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि को न्यायाधीश या दंडाधिकारी माना गया है। इसके पीछे ये मान्यता है कि शनिदेव किसी भी तरह के अन्याय और गलत बात को बर्दाश्त नहीं करते और ऐसा करने वालों को उनके गुस्से का शिकार होना पड़ता है। जो गलत कर्म करते हैं उन्हें शनिदेव इसी जन्म में दंडित भी करते हैं। जबकि सूर्य को ज्योतिष में इस संसार की आत्मा कहा जाता है और साथ ही इन्हें पिता का दर्जा भी दिया गया है। सूर्य हमारे मान सम्मान के प्रतीक होते हैं। जिस व्यक्ति की कुंडली में सूर्य मजबूत स्थिति में होते हैं उस व्यक्ति को समाज में पूरा यश और मान मिलता है। सूर्य ऐसे ग्रह हैं जो कभी वक्री नहीं होते, यानी उल्टी चाल नहीं चलते। सूर्यदेव को प्रत्यक्ष देवता कहा जाता है, जो हमें प्रतिदिन दर्शन देते हैं। शास्त्रों में इनकी उपासना से मिलने वाले शुभ फलों की एक लंबी फेहरिस्त है। मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि वैदिक ज्योतिष में सूर्य को शनि का शत्रु कहा गया है। शनिदेव जो है वो सूर्य के पुत्र हैं, लेकिन इसके बावजूद शनि और सूर्य में हमेशा 36 का आंकड़ा रहता है। शनि जिस तुला राशि में उच्च के होते हैं वहीं सूर्य नीच के हो जाते हैं, और इसी तरह सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं तो शनिदेव मेष राशि में नीच के हो जाते हैं। अगर किसी की कुंडली में सूर्य शनि की युति हो या एक दूसरे को ये ग्रह देखते हो तो व्यक्ति के जीवन में काफी संघर्ष रहता है। दरअसल सूर्य ग्रहों के राजा हैं और शनि की उनसे शत्रुता के कारण सूर्य अपना फल नहीं देते, जिसकी वजह से व्यक्ति के मान सम्मान के लिए व्यक्ति को बहुत लंबा इंतजार करना पड़ता है। इसके अलावा ये जो कॉम्बिनेशन होता है ये थोड़ा पिता के लिए भी कष्टकारक रहता है। गोचर में सूर्य और शनि की ये युति होती है, इसे ज्योतिष में एक बड़ी घटना माना जाता है, जिसका प्रभाव सभी बारह राशियों पर पड़ता है। साल 2023 में 13 फरवरी को सूर्यदेव जो है वो कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे, जहां पहले से शनि विराजमान होंगे। इस तरह सूर्य और शनि की कुंभ राशि में युति बनेगी। ये युति जो है ये 13 फरवरी से बनेगी, 14 मार्च 2023 तक पूरा एक महीना रहेगी और उसके बाद सूर्यदेव मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। दूसरी ओर दोनों ग्रहों की समसप्तक जो सप, सप्तम दृष्टि जो है वो सिंह राशि पर होगी, जिससे राजनीति में भी बड़ा परिवर्तन दिखाई देगा। इस गोचर से कुछ राशियों को बेहद लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। आज की इस पोस्ट में मैं दर्शकों को बताऊंगा कि शनि और सूर्य की युति से जो लाभान्वित होने वाली भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी हैं।
पहली राशि मेष राशि है। मेष राशि के जातकों के लिए सूर्य पंचम और शनि दशम लाभ के स्वामी होते हैं। दोनों ग्रहों की युति मेष राशि के जातकों के लिए लाभ स्थान में होगी। इस भाव से व्यक्ति की इनकम और उसके सोर्सेस का ज्ञान होता है। दोनों ग्रहों की संयुक्त दृष्टि आपके पंचम भाव पर होगी और इस युति के कारण मेष राशि के जातकों को राजयोग के समान फल मिलने वाले हैं। इस समय आपके भाई और मित्रों से आपको मदद हासिल होगी। सरकार के साथ काम कर रहे लोगों को इस समय जबरदस्त सफलता मिलेगी। इस समय आप अपना कोई खुद का काम भी शुरू कर सकते हैं। लोहे का, तेल का और खनन से जुड़े कामों में आपको सफलता मिलेगी। दूसरी भाग्यशाली राशि कन्या राशि है। कन्या राशि के जातकों के लिए सूर्य बारहवें और शनि पंचम छठे भाव के स्वामी होते हैं। दोनों ग्रहों की युति जो है वो कन्या राशि के छठे भाव में होगी। इस राशि के जातकों के लिए सूर्य शनि दोनों विपरीत राजयोग बना करके फल देंगे। दोनों ग्रहों का जो संयुक्त प्रभाव है वो बारहवें भाव पर होगा। इसके प्रभाव से विदेश में काम कर रहे लोगों को खास तौर पर सफलता मिलेगी। आपको किसी बड़ी नौकरी का प्रस्ताव आ सकता है। दोनों ग्रहों के प्रभाव से आपके शत्रुओं का नाश होगा। आपको सरकार से लाभ प्राप्त हो सकता है। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को खास तौर पर सफलता मिल सकती है। और अगली भाग्यशाली राशि धनु राशि है। धनु राशि के जातकों के लिए सूर्य नवम भाव और शनि दूसरे और तीसरे भाव के स्वामी होते हैं। दोनों ग्रहों की युति धनु राशि के लिए तीसरे भाव में होगी। इस भाव से व्यक्ति के कॉन्फिडेंस का, साहस का, पराक्रम का विचार किया जाता है। दोनों ग्रहों का जो संयुक्त प्रभाव है आपके भाग्य स्थान पर होगा। इस गोचर में आपको यात्राओं से लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस समय आपका साहस और आपका पराक्रम जो है वो बढ़ा हुआ रहने वाला है। आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल है, वाणी का प्रभाव है, उससे आपके कार्य सिद्ध होते चले जाएंगे। इस समय आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। किसी धार्मिक यात्रा के माध्यम से कोई बड़ी डील भी हो सकती है। पिता की ओर से धन की प्राप्ति भी हो सकती है। मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि शनि और सूर्य की ये जो युति है, जो कॉम्बिनेशन है, इसमें जिन राशियों को मैंने बताया कि लाभ मिलेगा, वहीं कुछ राशियों को सावधान भी रहना होगा क्योंकि उन्हें कोई खास अच्छे नतीजे नहीं मिलेंगे। तो जिन राशियों को सावधान रहना होगा उनमें पहली राशि वृषभ राशि है। वाहन चलाते समय थोड़ा सावधानी जरूर बरतें, वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें, वरना कटु शब्द बोलने से या तुरंत रिएक्ट कर देने से रिश्तों में खटास आ सकती है। थोड़ा स्वास्थ्य पक्ष का भी ख्याल रखें। दूसरी राशि मिथुन राशि है। मिथुन राशि वालों के लिए सूर्य व शनि का ये जो कॉम्बिनेशन है ये निम्न फलदायी साबित हो सकता है। हालांकि बिजनेस करने वाले लोगों को थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। नुकसान से बचने के लिए पार्टनर का साथ मिलना जरूरी है। स्वास्थ्य को लेकर के बरती गई लापरवाही आपके लिए हानिकारक भी साबित हो सकती है। और तीसरी राशि जिसे सावधान रहना है वो सिंह राशि है। सिंह राशि के जातकों को हेल्थ संबंधी किसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। कार्यस्थल में अपने काम से मतलब रखें, वरना किसी बड़ी समस्या से आप गुजर सकते हैं। चौथी राशि जिसे सावधान रहने की जरूरत है वो मकर राशि है।
मकर राशि के लोगों के लिए शनि व सूर्य का जो गोचर है वो शुभ साबित नहीं होने वाला। ऐसे में इस राशि के लोगों को किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट करने से पहले ठीक ढंग से सोच लेना चाहिए, क्योंकि धन हानि का योग बन सकता है, कुछ कामों में रुकावटें आ सकती हैं, लेकिन परेशान मत होइए, आने वाले समय में सफलता जरूर प्राप्त होगी। तो ये था साल 2023 में जब शनि के साथ सूर्य की युति बनेगी तो किन राशियों पर ये युति मेहरबान रहेगी, किन राशियों को धन की बरसात होगी, किन राशियों को सावधान रहना होगा। आज की पोस्ट में मैंने आपको बताया। मेरे पेज से जुड़े रहिए, इसे फॉलो करते रहिए। मैं गुरमीत बेदी।